नमस्कार दोस्तों, मैं प्रमोद सारस्वत आपका अपने YouTube channel Saraswat classes में एक बार फिर स्वागत करता हूं। और आज का जो टॉपिक है वो है rajasthan ki jheele। और rajasthan ki jheele में दोस्तों हम लास्ट वीडियो में पढ़ चुके हैं राजस्थान में मीठे पानी की झील, और आज का जो टॉपिक है वो आने वाला है राजस्थान में खारे पानी की झीलें। जैसा हम सभी जानते हैं कि झीलों को दो प्रकार से डिवाइड किया जाता है, एक मीठे पानी की और एक खारे पानी की। ठीक है, तो अब जो इंपॉर्टेंट पार्ट आता है वो सांभर झील से रिलेटेड। सांभर झील जो इससे रिलेटेड बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल निभाती है। तो सांभर झील में क्या है, पहली बात तो ये कि ये कहां पर स्थित है, तो ये जयपुर में फुलेरा तहसील में, कहां पर, जयपुर में फुलेरा तहसील में स्थित है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पर याद रखने वाली। अब देखिए ये इसकी जो वर्णन है वो सबसे पहले कहां पर मिला है, बिजोलिया शिलालेख, बिजोलिया शिलालेख। ठीक है, तो बिजोलिया शिलालेख के अनुसार इसका निर्माण चौहान शासक वासुदेव ने करवाया है। किसने करवाया है? चौहान शासक वासुदेव। ठीक है, किसने कराया है? चौहान शासक वासुदेव ने कराया है। कहां पर है ये? जयपुर फुलेरा में ये स्थित है। ठीक है, ये भारत में खारे पानी की सबसे बड़ी झील भी है। तो ये भी इंपॉर्टेंट याद रखिएगा कि सबसे बड़ी खारे पानी की झील अगर हम किसी को बोलेंगे तो वो क्या होगी? सांभर झील। और ये क्या होगी? राजस्थान की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है। लेकिन अगर मैं बात करूंगा दोस्तों ठीक है कि यहाँ पर अब देखिए इसके अंदर खारी, खंडेला, मेंथा, चार नदियों का पानी इसके अंदर आता है। ठीक है, किस किस का आता है? खारी का आता है, खंडेला का आता है, मेंथा का आता है, ठीक है, और एक और नदी जिसको हम कहते हैं रूपनगढ़। ठीक है, तो खारी, खंडेला, मेंथा और रूपनगढ़, इनका पानी यहां पर इसमें आता है। इसको आप याद करें KKMR, KKMR से बस इतना भी याद हो गया, के कमर। ठीक है, के कमर से आप इसको याद कर सकते हैं, खारी, खंडेला, मेंथा और रूपनगढ़। ठीक है, तो आगे चलते हैं। इसका जो जल क्षेत्र है वो कितना है? इसका क्षेत्रफल जो है वो लगभग 150 वर्ग किलोमीटर है। क्वेश्चन आया हुआ है इसीलिए इतना थोड़ा सा डीप यहां पर हम लोग जा रहे हैं कि कितना वर्ग क्षेत्रफल है, 150 वर्ग किलोमीटर में ये फैली हुई है। ठीक है, आगे हम दोस्तों चलते हैं। इसके अंदर जो इंपॉर्टेंट पार्ट आता है वो ये है कि यहां पर जो नमक निकाला जाता है मेनली वो मार्च से लेकर मई में निकाला जाता है, क्योंकि यहाँ पर आप देखिएगा कि क्यारियों के अंदर जो क्यारियों में पानी को जमा कर दिया जाता है और जो क्यारियों में जमा होता है उसमें पानी का वाष्पीकरण होता है और वाष्पीकरण से पानी उड़ जाता है और पानी उड़ने के बाद जो नमक बचता है उसको फावड़ों के माध्यम से उसको अलग कर लिया जाता है। तो ये प्रक्रिया जो है वो इसमें अपनाई जाती है, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पर जो गर्मी पड़ती है वो मार्च से मई के टाइम पे अच्छी खासी गर्मी पड़ती है और इसी टाइम पे यहाँ पर नमक का जो सर्वाधिक उत्पादन है दोस्तों वो किया जाता है, ठीक है। अब इसमें देखिए जो ये उत्पादन करती कौन है, तो हिंदुस्तान सॉल्ट लिमिटेड। कौन सी company? Hindustan salt limited company की ही सहायक कंपनी है Sambhar salt limited. Sambhar salt limited, Hindustan salt limited की सहायक कंपनी सांभर सॉल्ट लिमिटेड के द्वारा इसका नमक का यहाँ पर जो है उत्पादन किया जाता है, ठीक है। इसके बाद देखिए स्वदेश दर्शन योजना से सांभर लेक को जोड़ा गया है। स्वदेश दर्शन योजना ये पर्यटन स्थल के हिसाब से बनाई जाती है। तो स्वदेश दर्शन योजना से किस झील को जोड़ा गया है? आपकी सांभर झील को जोड़ा गया है। तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर बन जाता है, ठीक है। और सांभर लेक मैनेजमेंट प्रोजेक्ट, क्या सांभर लेक मैनेजमेंट प्रोजेक्ट जिसको SMP कहा जाता है, बजट 2022 और 23 में इस प्रोजेक्ट को भी बनाया गया है इसके डेवलपमेंट के लिए। तो SMP project कौन सा है? 2022-23 के बजट में स्वदेश दर्शन योजना इसमें जोड़ी गई है। हिंदुस्तान सॉल्ट लिमिटेड और सांभर सॉल्ट लिमिटेड के द्वारा इसका उत्पादन मार्च से मई में सबसे ज्यादा किया जाता है। किन चार नदियों से बनता है? खारी, खंडेला, मेंथा, रूपनगढ़ और जयपुर के फुलेरा में ये स्थित है। बिजोलिया के शिलालेख में इसका वर्णन मिलता है। चौहान शासक वासुदेव के द्वारा इसको जो है बनाया गया है, ठीक है। सांभर, अब देखिए ये एक बार के लिए आप उतार लीजिए या फिर इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए क्योंकि इसमें और इंपॉर्टेंट बातें हैं वो अब हम लेके चलेंगे। चलिए, तो यहां पर अब अपन देखते हैं इसके और क्या क्या इंपॉर्टेंट पार्ट आ जाता है एग्जाम की दृष्टि से। तो देखिए सबसे पहली तो बात ये कि भारतीय महान जल विभाजक रेखा, क्या भारतीय महान जल विभाजक रेखा। भारतीय महान जल विभाजक रेखा क्या होती है? ये मान लीजिए हमारा देश है, इस देश में, ठीक है, यहाँ पर कुछ कुछ जगह पे सतपुड़ा की पहाड़ियां, विंध्याचल की पहाड़ियां, अरावली की पहाड़ियों की वजह से यहाँ पर दो पार्ट होते हैं दोस्तों। एक जाता है अरब बंगाल की खाड़ी की तरफ, तो एक जाता है हिंद महासागर की तरफ, ठीक है। भारत का जो लेफ्ट हिस्सा होता है वहां पर हिंद महासागर होता है दोस्तों, और यहाँ पर होती है बंगाल की खाड़ी, the bay of Bengal, तो बंगाल की खाड़ी। तो ये जो रेखा होती है यहाँ पर जहां पर सांबर है वहां से कुछ नदियां तो क्या निकल जाती है, बंगाल की खाड़ी की तरफ निकल जाती है और कुछ हिंद महासागर की तरफ निकल जाती है। तो भारतीय महान जल विभाजक रेखा जो है वो सांबर झील के पास से गुजरती है, ठीक है। भारत के कुल नमक उत्पादन का करीबन 8.7%, भारत के कुल नमक उत्पादन का 8.7% कहां से प्राप्त होता है दोस्तों? सांबर झील से प्राप्त होता है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और कई बार पूछा जाने वाला क्वेश्चन है, ठीक है। अब यहाँ पर एक और चीज आती है, देखिए झील जहां पर भी होगी वहां शैवाल होंगे, तो स्पाइरुलिना नाम है, स्पाइरुलिना शैवाल। शैवाल आप जैसा कि समझते ही होंगे, जो घास जैसी एक नदी के ऊपर आप ग्रीन ग्रीन सी एक लेयर देखते हैं उसी को शैवाल कहते हैं। तो स्पाइरुलिना नामक जो शैवाल है वो आपको यहाँ पर पाई जाती है, जिसमें सर्वाधिक मात्रा में क्या होती है, प्रोटीन होती है। कहीं पे जैसे आप बाकी जगह देखते हैं तो कई जगह पे अदर चीज नाइट्रोजन कहीं मिलती है, तो यहाँ पर जो सर्वाधिक मिलेगी वो क्या मिलेगी, प्रोटीन मिलेगी, ठीक है। अब इसी से इंपॉर्टेंट और क्या है, कुछ क्वेश्चन ये भी देख लेते हैं कि अंग्रेजों ने भी सांबर झील को लीज पे लिया था। कब लिया था? 1817 के अंदर। कब लिया दोस्तों? 1817 में अंग्रेजों ने भी इसको लीज पे लिया और 1869 में नमक समझौता भी किया था। 1869 में नमक समझौता भी किया था। इसके बारे में और डिटेल से इसलिए नहीं पढ़ा रहा हूं क्योंकि ये अपने सिलेबस में इतना डीप नहीं जाता है, तो आप इतना सा याद कर लीजिएगा कि सांबर लेक को 1869 में जो नमक समझौता है वो अंग्रेजों के द्वारा किया गया था, ठीक है। सांबर झील को रामसर साइट 23 मार्च 1990 को घोषित कर दिया है। 23 मार्च 1990।
देखिए राम किस साइट में? Ramsar site. अब रामसर साइट क्या होती है? जो दलदली इलाका होता है जहां पर पानी लगातार जमा रहता है, आर्द्र जिसको हम कहते हैं। तो आर्द्र जो इलाका होता है दोस्तों, ठीक है, ह्यूमिडिटी पूर्ण होता है, आर्द्रता पूर्वक होता है, उस इलाके को वहां के, क्योंकि जीव जंतु और वहां के जो पादप होते हैं, पेड़ होते हैं, वो उसके अकॉर्डिंग ढल जाते हैं। तो इसीलिए ऐसी साइट्स जहां पर पानी बरकरार बना रहता है साल भर, तो कुछ साइट्स को रामसर साइट के अंदर जोड़ा जाता है। तो रामसर साइट को जो जोड़ा गया वो 23 मार्च 1990 में इस झील को रामसर साइट के तहत जोड़ा गया है, ठीक है। और इसको एक पर्यटन स्थल भी बनाया है, यहाँ पर सॉल्ट म्यूजियम भी बनाया है। तो सॉल्ट म्यूजियम कहाँ पर बना है? सॉल्ट म्यूजियम ये भी आपके सांभर में बना है। तो सॉल्ट म्यूजियम भी सांभर में बना है, ठीक है। आगे देखते हैं, दादू दयाल राजस्थान का जो है <coughs> सांभर के किनारे इन्होंने प्रथम उपदेश दिया था। <coughs> सॉरी, प्रथम उपदेश किसने दिया? दादू दयाल ने, ठीक है। तो प्रथम उपदेश दिया था दादू दयाल जी के द्वारा। और दादू दयाल को क्या कहा जाता है दोस्तों? राजस्थान का कबीर भी कहते हैं। क्या कहते हैं? क्वेश्चन बन सकता है कि दादू दयाल कौन है, तो राजस्थान के कबीर हैं। बाकी संत संप्रदाय भी हम पढ़ेंगे तब इसके बारे में हम और ज्यादा डिटेल से यहाँ पर पढ़ेंगे। इसी झील के किनारे शाकंभरी माता का मंदिर भी है। किसका है? शाकंभरी माता का। और शाकंभरी माता किसकी कुलदेवी हो जाती है? चौहान वंश की, क्योंकि यहाँ पे देखिए आपने पढ़ा था कि चौहान वंश के राजा वासुदेव के द्वारा इसको बनाया गया, तो शाकंभरी माता जो है वो हो गया। और तीर्थों की नानी, कि मैंने कल के वीडियो में भी बताया था कि तीर्थों की नानी शाकंभरी माता को जो कि सांभर में है वो कहा जाता है। तो यहाँ पर इसको क्या कहते हैं? तीर्थों की रानी नहीं नानी। तो तीर्थों की नानी भी कौन है? शाकंभरी माता। और ये कहाँ पर है ये मंदिर? सांभर के अंदर, ठीक है। देखिए इसको देवयानी माता भी कहते हैं। बाकी आपके देवता देवी वाला चैप्टर आएगा तो उसमें हम और ज्यादा डिटेल यहाँ पर लेकर चलेंगे। इसके बाद आता है जो एक इंपॉर्टेंट बात, अकबर और जोधा की जो शादी हुई है दोस्तों, वो भी इस सांभर लेक के पास में ही हुई है। तो ये भी कभी कभी क्वेश्चन बन जाता है, तो ये भी आपको नॉलेज के तौर पे पता होना चाहिए, ठीक है। कुरंजा पक्षी की जो प्रजनन स्थली होती है वो भी यहाँ पर सर्वाधिक होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। पंचबदरा, इसको हम पंचपदरा भी कहते हैं, ठीक है। पंचपदरा बालोतरा में।
अब इस झील के बारे में हम थोड़ा सा डिटेल से पढ़ेंगे। ये झील बालोतरा के पास स्थित है। इस झील का निर्माण पंचा भील के द्वारा कराया गया। किसके द्वारा कराया गया? पंचा भील के द्वारा, ठीक है। तो पंचा भील के द्वारा इसका जो निर्माण है वो दोस्तों कराया गया है, ठीक है। और इसीलिए हम क्या कहते हैं, पंचभद्रा भी कहते हैं। पंचा भील के कारण ही ये क्या कहलाएगा, पंचभद्रा कहलाएगा। इस झील का नमक जो है वो ज्यादातर कैसा है, समुद्री पानी से मिलता हुआ है। सांभर में समुद्री पानी से मिलता हुआ नहीं है, लेकिन इसका जो नमक है वो टोटल समुद्री पानी से मिलता जुलता है। और इसीलिए दोस्तों आपको मैं बता देता हूं कि समुद्री पानी से मिलता जुलता होने के कारण ये खाने के योग्य नहीं हो पाता है, ठीक है, क्योंकि इसमें सोडियम क्लोराइड जो है वो ठीक है, और ये थोड़ा सा यहाँ पर कुछ कंफ्यूजन, सॉरी, समुद्री पानी से मिलता जुलता है और इसीलिए ये खाने में सर्वाधिक बेस्ट होता है। मैंने थोड़ा सा वो डीडवाना झील वाला कंसेप्ट थोड़ा सा मिसमैच हो गया था, यहाँ पर मैं क्लियर कर देता हूं कि यहाँ पर सर्वाधिक शुद्ध और सबसे बढ़िया नमक जो है वो पचभद्रा बालोतरा वाली झील से मिलता है, क्योंकि यहाँ पर 98% सोडियम क्लोराइड, कितना प्रतिशत दोस्तों, 98% सोडियम क्लोराइड, सोडियम क्लोराइड इस नमक में पाया जाता है और इसीलिए सर्वोत्तम क्वालिटी का जो नमक है वो आपके होता है पंचभद्रा बालोतरा के अंदर, ठीक है। अतः यहां पर इस झील में प्राचीन समय से ही, और ध्यान दीजिएगा कि कौन सी जाति यहां पर नमक निकालती है, तो खारवाल जाति। ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, तो खारवाल जाति के जो लोग हैं वो यहाँ पर नमक निकालते हैं और ये क्या यूज करते हैं, मोरली वृक्ष की टहनी को, इसको निकालने के लिए मोरली वृक्ष की टहनी को, ठीक है, ये उसमें डाल के उसके चारों तरफ नमक जम जाता है, उसको बाहर निकालते हैं, फिर सुखा के झाड़ देते हैं। तो इस तरीके से खारवाल जाति के द्वारा मोरली वृक्ष की जो टहनी होती है उसके द्वारा पचभद्रा से जो नमक है वो दोस्तों यहाँ पर निकाला जाता है, ठीक है। और अब आगे चलते हैं हम नेक्स्ट वाली डीडवाना झील। तो डीडवाना झील से डीड से ही आपको क्लियर हो गया होगा, डीड से डीडवाना। तो डीडवाना झील के बारे में हम देखते हैं 4 वर्ग किलोमीटर में ये फैली हुई है, जो कि इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट है अब उस पर बात हम कर लेते हैं दोस्तों। यहाँ पर देखिए नमक की क्वालिटी के लिए सोडियम क्लोराइड, क्या चीज दोस्तों, सोडियम क्लोराइड होना बढ़िया होता है, मतलब जितना अच्छा क्लोराइड, सोडियम क्लोराइड पाया जाएगा नमक की क्वालिटी उतनी ज्यादा बेस्ट होगी। लेकिन यहाँ पर सोडियम क्लोराइड की जगह पे क्या सोडियम सल्फेट ज्यादा मिलता है, और सोडियम सल्फेट मिलने के कारण यहाँ का जो नमक है वो खाने योग्य नहीं होता है, ठीक है। तो अगर खाने योग्य नहीं होगा तो नमक का प्रयोग क्या होगा, बाकी रासायनिक जो क्रियाएं होती है उसमें सोडियम सल्फेट का जो है वो उपयोग यहाँ पर किया जाता है, ठीक है। इस झील के समीप ही राज्य सरकार के द्वारा Rajasthan state chemical work, Rajasthan state chemical work RSCW, Rajasthan state chemical work company भी यहाँ पर चलती है। अभी बात हो गई कि सोडियम सल्फेट जो कि केमिकली रिएक्शन के लिए यूज होगा, तो राजस्थान स्टेट केमिकल वर्क जो है वो कहाँ पर, आपके डीडवाना में, ठीक है। तो यहीं पे आपकी ये लगी हुई है। इसके बाद हम बात करते हैं सोडियम सल्फेट और सोडियम सल्फाइड का यहाँ पर निर्माण होता है, क्योंकि सोडियम सल्फेट माना जाता है तो इसी के जो कारक होते हैं वो उस पे इसका प्रयोग होगा। और यहाँ पर कुछ लोग छोटे छोटे संयंत्र लगा के थोड़ा बहुत नमक भी बनाते हैं, तो ये इतना नमक के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। और लेकिन जो मैंने बताया कि ये छोटी छोटी जो इकाइयां हैं वो लगाई जाती है, तो इसके पीछे भी एक रीजन है, क्योंकि ये क्वेश्चन में इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि इन छोटी छोटी इकाइयों को हम कहते हैं देवल। देवल क्या होती है, जो आपके इस झील में छोटी छोटी इकाइयां नमक का उत्पादन करने के लिए लगाई जाती है, उनको क्या कहा जाता है दोस्तों, देवल कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाता है दोस्तों लुणकरण सर झील, और ये कहां पर स्थित है पहले तो हम बात कर लेते हैं। तो लुणकरण झील है बीकानेर के अंदर, और ये सबसे बहुत ही छोटी, अत्यंत छोटी झील है। क्या है, छोटी झील है। और छोटी झील का अगर उत्पादन होगा तो इससे क्या होगा, स्थानीय लोगों की आपूर्ति ही हो पाएगी। तो बीकानेर के अंदर ही इस नमक का जो है वो सेलिंग जो हो जाती है वो वहीं पे हो जाती है, तो इसका इंपोर्ट एक्सपोर्ट वाली जो चीज होती है वो यहाँ पर नहीं होती है। और उत्तरी राजस्थान की ये एकमात्र खारे पानी की झील है, जैसा आप नक्शे में जानते हैं तो ऊपर की तरफ बीकानेर आता है, तो उत्तरी राजस्थान की एकमात्र खारे पानी की झील अगर मैं कहूंगा तो वो कौन सी होगी, लुणकरणसर झील भी झील होगी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं तो दोस्तों सारस्वत स्टेनो क्लासेस आपको स्टडी के साथ साथ करवाता है स्टेनो और टाइपिंग की सबसे बेस्ट तैयारी। सबसे लेटेस्ट सॉफ्टवेयर हमारे पास होते हैं और जो टेक्निक्स होती हैं जो एग्जाम को क्रैक करने की वो आपको सर्वोत्तम तरीके से यहाँ पर बताई जाती है। तो आपको भी करनी है, अगर आपको भी करनी है दोस्तों स्टेनो और टाइपिंग की तैयारी तो 9887060188 पर कॉल करके आप और अधिक जानकारी ले सकते हैं और जुड़ सकते हैं सारस्वत स्टेनो क्लासेस के साथ अपनी सक्सेस जर्नी को बनाने में। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट आता है दोस्तों नावा झील। अब नावा झील जो है दोस्तों ये कहां पर स्थित है, पहले तो हम ये देख लेते हैं। तो नावा झील आती है डीडवाना के अंदर और नावा झील के अंदर जो इंपॉर्टेंट जो पार्ट आता है वो एक ही क्वेश्चन बनता है। पहली बात तो ये कि नावा झील है कहां पर, और दूसरी चीज आदर्श लवण पार्क की यहाँ पर स्थापना की गई है। तो आदर्श लवण पार्क भारत का ये पहला है आदर्श लवण पार्क, और इसकी जो स्थापना है वो कहाँ पर की गई है, डीडवाना में। पहले जब ये जिला नहीं बना था तब इसका जो आंसर होता था वो नागौर होता था। कई बुकों में आपको नागौर देखने को मिलेगा, लेकिन अब जो है वो क्या हो चुका है, डीडवाना हो चुका है। तो आदर्श लवण पार्क अगर आप देंगे तो न्यू लेटेस्ट अपडेट के बाद में अब डीडवाना होगा, ठीक है। इसके बाद में दोस्तों जो अन्य झीलें हैं अब उसको भी हमें देख लेना है। तो यहां पर अब देखिए मैं थोड़ा सा आपको ये याद करा देता हूं, ये आपकी 12 झीलें हैं टोटल ही। तो क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि कौन सी झील कहां पर है, तो अब हम इसको भी थोड़ा सा फटाफट फटाफट लेंगे, ठीक है। तो लूणकरण सर झील की बात मैं पहले कर रहा हूँ। लूणकरण सर झील तो ये कहां पर है दोस्तों, बीकानेर के अंदर है। कहां पर है, बीकानेर, लूणकरण सर झील। अब देखो लूण जो होता है, बीकानेरी नमकीन जो होती है, बीकाजी की नमकीन होती है, उसमें लूण, लूण को क्या कहते हैं, नमक कहते हैं। तो इसी से आप क्लियर कर लीजिए कि बीकानेर की नमकीन में लूण तो हो गई ना, तो लूणकरण से बीकानेर आपका याद हो गया। देखिए बाप जो होता है, बाप पिताजी को ही कहते हैं ना, तो बाप जो है वो बच्चों के लिए फल लेकर आता है, फलोदी, ठीक है। अब पहले तो ये कहाँ हुआ करता था, जोधपुर में हुआ करता था, लेकिन अब फलोदी को नया जिला बना दिया गया है, इसीलिए फलोदी अब यहाँ पर देखने को मिलता है। तो अब न्यू लेटेस्ट अपडेट के हिसाब से फलोदी कहाँ पर है, फलोदी जिले के अंदर है। अब ध्यान दीजिए, और दूसरा यहाँ पर आप देखेंगे बाप, तो बाप भी कहाँ पर है, फलोदी में। बाप फल लाता है फलोदी में, ठीक है। तो ये आपके लिए ये याद हो जाएगा। इसके बाद हम दोस्तों बात कर रहे हैं कावोद, ठीक है, और कावोद के साथ ही पोकरण, ठीक है, कावोद के साथ ही पोकरण। देखो इसको कुछ इस तरीके से आप याद कर सकते हैं कि कावोद पोकरण, पाक से याद कर लो, पाक का वादा, यहां से पाक पकड़ लीजिए, यहां से वाद पकड़ लीजिए, या पाक से वाद करने के लिए जैसलमेर गए। पाक से बात करने के लिए हम कहाँ गए? जैसलमेर। तो पाक से तो हो गया पोखरण और वाद से हो गया कावोद, और ये कहाँ पर है? दोनों ही जैसलमेर में है। रेवासा, ठीक है, तो रेवासा से सीकर, से ही सीकर निकाल दीजिए, रेवासा सीकर, ठीक है। ताल छापर, ताल से दाल को बना दीजिए और चूरू से चूरमा को बना दीजिए, तो दाल चूरमा, ताल छापर चूरमा, ठीक है। नेक्स्ट आता है कुचामन डीडवाना, और डीडवाना में ही कौन सी है? नावा, ठीक है। तो यहां पर एक तो हो गई आपकी कुचामन डीडवाना और नावा डीडवाना, ठीक है। तो देखिए कभी भी कोई डीड होती है, डीड क्या होती है? एग्रीमेंट को डीड कहा जाता है। तो कोई भी नवा, नवा मतलब नया, कोई भी नया डीड होगी तो जैसे ही कोई घर बिक गया, डीड होगी, तो उसमें रहने वाले लोग क्या कर जाते हैं? कूच कर जाते हैं। कूच कर जाना मतलब पलायन कर जाना। तो कुचामन से कूच से डीड को ले लीजिए, डीडवाना हो गया। और दूसरा था आपका डीडवाना नवा, ठीक है। नावा से नए घर की तरफ या फिर नई डीड से ले लीजिए, तो ये रवाना हो गए, तो नावा डीडवाना, डीडवाना से रवाना, ठीक है। तो ये कुछ इस तरीके से हम याद कर लेते हैं। इसके बाद आ जाता है डेगाना, तो यहीं से ना से ना और फिर गे से गो, तो नागौर, डेगाना से नागौर याद कर लीजिए। पोखरण हो गया, फलोदी हो गया, कोछोर, ठीक है, कोछोर सीकर। अब देखो अपन ये से बोलते हैं ना, ओरे छोरा, ओरे छोरा, है ना, ओरे छोरा सीकर, तो ओरे छोरा, तो ये क्या किधर क्या हो गया? सीकर का। अपन यहाँ पे ये समझ लेते हैं कि ओरे छोरा सीकर, तो सीकर से अपन क्या कर देंगे? ओरे छोरा, तो रे से रेवासा और को से कोछोर। और लास्ट आता है पिथनपुरी, पिथनपुरी हो गया नीम का थाना। तो दोस्तों इस तरीके से आपकी जो भी झीलें हैं, खारे पानी की झीलें, वो इस वीडियो में यहाँ पर हो जाती है समाप्त। इसके साथ ही आपका खारे पानी की झील, मीठे पानी की झील दोनों कंप्लीट हो चुकी है। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको तालाब के इम्पोर्टेंट पार्ट भी दे दूंगा कि जो तालाब है इसकी हो सकता है कि वीडियो की जगह मैं उसका पीडीएफ अपने टेलीग्राम लिंक पे डाल दूंगा, तो आप तालाब जो है वो मेरे पीडीएफ लिंक से, टेलीग्राम लिंक से प्राप्त कर लेना। तो जो भी इंपॉर्टेंट तालाब होंगे और उससे क्वेश्चन कभी कभी बन जाते हैं, जल के अंदर विशेष इंपॉर्टेंट है, तो वो आपको वहां पर मिल जाएंगे। इसके बाद दोस्तों जो हम नेक्स्ट टॉपिक लेंगे वो आप टॉपिक लेंगे नदियों का, ठीक है। तो नदियों को पढ़ाएंगे इसके बाद में। तो यहाँ पर आपकी हो जाती है झीलें कंप्लीट। तो बने रहिए हमारे साथ, करते रहिए तैयारी। और साथ ही साथ दोस्तों तैयारी करने के साथ साथ मैं आपको ये भी बता देना चाहूंगा कि सिर्फ प्री पेपर की तैयारी से यहाँ काम नहीं चलेगा, स्टेनो की तैयारी को भी लगातार बरकरार रखिए। मैंने आपसे वादा किया है आपकी प्री की तैयारी पूरी की पूरी फ्री ऑफ कॉस्ट कराऊंगा, पूरी की पूरी कंप्लीट कराऊंगा। अपनी स्टेनो की तैयारी भी बना कर चलिए।
आप जहां से कर रहे हैं वहां से भी कर सकते हैं। सारस्वत स्टेनो क्लासेस की ओर से काफी लेटेस्ट अपडेट के साथ आपको स्टेनो को पढ़ाया जाता है, तो अगर आप एक बार इंस्टीट्यूट जरूर विजिट करें और अगर आप स्टेनो कर रहे हैं तो जरूर कंपेयर करके देखें। और दोस्तों हमारी वीडियो अगर पसंद आ रहे हैं तो लाइक और शेयर तो बिल्कुल बनता है, जरूर लाइक और शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।